दोस्तों, ये एक सिंपल वीडियो है कि आप एक ऑटो फ्लश सिस्टम को कैसे कनेक्ट कर कर सकते हैं एक एसवी को। तो सबसे पहले आपको आपके एसएमपीएस से सप्लाई जो रेड वायर्स हैं, ज़्यादा करके जो इनपुट का वायर्स होता है वो पीछे मेंशन्ड होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है purple and yellow cable to SV, मतलब ये पर्पल और येलो केबल आप एसवी को लगा दीजिए, उसका पोलैरिटी से कोई मैटर नहीं करता, कैसे भी लगा दीजिए। और ये जो दूसरे दो वायर्स हैं उसको आपको सप्लाई देना है एसएमपीएस से। तो मैंने इसको सप्लाई दे दिया है। इसकी भी पोलैरिटी का कोई मैटर नहीं होता, आप कैसे भी लगा सकते हैं। और यही एसएमपीएस से आप आगे सप्लाई दे सकते हैं आपके पंप को या फिर आपके नॉर्मल सोलेनॉइड वॉल को। तो उसके लिए सेपरेट एसएमपीएस लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये सिंपल कैलकुलेशन है। यहाँ पे आपका फ्लो रिस्ट्रिक्टर और मतलब जो आपका एफआर है वो इसके ऊपर लगेगा। अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं ऑटो फ्लश में तो वह पाइपिंग लगा कि आप इसको एफआर इसमें इसके फ्लो डायरेक्शन में आप लगा सकते हैं और यहाँ पे टी लगा के एल्बो लगा के आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और ये आपका लगेगा आपके आरओ के जो रिजेक्ट वाटर है उसके ऊपर, उसके पहले कोई फ्लो रिस्ट्रिक्टर नहीं लगेगा। तो ये सिंपल wiring डायग्राम में बता रहा था कि ये दो वायर जो मेंशन होते हैं पीछे एसवी को लगेंगे और ये जो दो वायर्स हैं वो आपके पावर सप्लाई को लगेंगे। तो अभी हम इसको चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं। इसको मैंने सप्लाई दिया तो ये स्टार्ट हो गया है। इसमें दो लाइट्स लगे हैं, एक है पावर की और फ्लशिंग की। तो जब फ्लशिंग ऑन होता है तो एसवी ओपन हो जाता है और जब फ्लशिंग बंद हो जाएगा तो एसवी बंद हो जाएगा। देखिए अभी एसवी बंद हो गया है, यहाँ पे खाली पावर की लाइट चल रही है। तो ये इतना सिंपल होता है दोस्तों एक ऑटो फ्लश को इंस्टॉल करना, जो आप ये सिंपल wiring मैंने एक्सप्लेन की है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.